हाई मैं हो तुशाब और आप देखरें फंडू कंटेंट इस साल बॉलिवुड में कई बड़ी बड़ी बहतरीन मेगा ब्लॉक पिस्टर पिच्चर रिलीज हुई है और ना ही इस साल बॉलिवुड में बिग बजट फिल्म्स ने अच्छा किया है पर साती सात कम बजट वाली पिच्चरों ने भी लोगों का दिल जीत लिया जैसे कि हम बात कर सकते हैं आयुश्मान खुराना की अंदादुन और साती सातुन की पिच्चर बदाई हो भी आयुशमान खुराना की दोनों ही फिल्में लोगों को बहुती ज्यादा पसंद आई और अभी तक लोग उस पिच्चरों की बहुती ज्यादा तारीफ भी करते हैं आगे इन दोनों पिच्चरों के बाद बहुत सारी बॉलिवुड की बिग बजट फिल्म्स भी रिलीज हुई हैं जैसे की थक्स ओफ इंदोस्तान जिसमें हमने पहली बार आमिर खान और अमिता बच्चन को साथ में देखा और फिर इसके बाद रिलीज हुई 2.0 भी जिसके एफेक्स एफेक्स के बारे में अभी तक लोग बहुती ज्यादा प्रशनसा करते हैं इस तरह से इस साल बॉलिवुड में कई बहतरीन पिच्चरे रिलीज हुई हैं और साथी साथ इन पिच्चरों ने बॉक्स ओफिस पर भी कमाल कर दिखाया है और अब जब साल खतम हुन बताते हैं जिस वज़ा से आपको ये फिल्म जरूर देखनी जानी चाहिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं कारण नंबर पाच से जो है इस पिच्चर का प्लॉट ऐसे कितनी पिच्चरे आपने भला देखी होंगी जो जूड़ी होती है ना ही रोमान्स और ड्रामा है पर साथी साथ ये फिल्म सच्छी घटनाओं पे आधारित है और बहुती ज्यादा थ्रिलिंग भी है केदारनाथ फिल्म बनी है 2013 के उत्राकंड के फ्लॉट्स के उपर उत्राकंड ने ये फ्लॉट्स ने काफी तबाई मचाई थी और काफी लोगों की चान भी गई थी और इस दिन लड़के से आगे कहानी इन दोनों के इर्दगिर्धी घुमती है चलिए हम बढ़ते हैं कारण नंबर चार की और हमारा कारण नंबर चार है सारा अली खान जी हां आप सही सुन रहे हैं हमारी नई डेपिटिंट सारा अली खान को देखने के लिए सभी लोग उत्साहि नवाफ फैमिली से जो बिलॉंग करती है सैफ अली खान और अमरिता सिंग के बेटी पूरी की पूरी अपनी माता के उपर गई है सारा अली खान अपनी माता की तरह ही दिखती है और सभी देखना चाते हैं सारा अली खान को बड़ी स्क्रीन पर सारा अली खान ने इस पिच भी होके आई है जब करन जोहर ने सारा अली खान को मुश्किल सवाल पूछे सारा अली खान ने कॉंच्विडेंटली और स्मार्टली उन सारे सवालों का जवाब भी दिया था सारा अली खान एक हुनहार लड़की दिखाई देती है और उनको देखकर ऐसा लगता है वो बॉल काफी सराया गया था तो चली हम आगे बढ़ते हमारे कारण नंबर तीन की और हमारा कारण नंबर तीन है सुषान सिंग राजपूत और अभिशेक कपूर का कॉंबो यह आक्टर और डायरेक्टर का कॉंबो ने हमें काफी इंप्रेस किया था साल 2013 में अपनी क्रिटिकली ए कारहा से काई पोचे बहुती ज्यादा सराया गई थी और बहुती ज्यादा प्रशंसा की गई थी उससे भी ज्यादा केदारनात लोगों को पसंद आ सकती है क्योंकि केदारनात के चर्चे पहले से ही हो रहे हैं और सभी के जुबान पे यह अड़ी हुई है सभी देखना च चीजे हैं जो आपको चौका देगी और आपको डरा भी दे सकती है इस फिल्म के वी एफेक्स एफेक्स बहुत ही ज्यादा खुबसूरत है इस फिल्म के डायरेक्शन की वजा से आप अपने खुरसी के एच पे ही बैटे रहेंगे पूरी पिच्चर की दौरान और जैसे की हम को जुड़ी हुई सारी कॉंट्रोवर्सी जबसे केदारनात बनना शुरू हुई है तभी से केदारनात को जुड़ी हुई काफी कॉंट्रोवर्सी मीडिया में सामने आई है और हाल ही में अभी अभी एक कॉंट्रोवर्सी आई थी लव जिहाद के बारे में कि लोग कहते ह ये फिल्म लव जिहाद को प्रोमोट करती है पर मैं आपको बता दू ये फिल्म सारी कॉंट्रवर्सिस को उभर के आया है तो इस फिल्म को देखना तो जरूर बनता ही है अब आप लोग हमें ये बताईए कि क्या आप लोग ये फिल्म देखना पसंद करेंगे इसी के साथ मै तो शाबा आप लोगों से अलविदा लेती हूँ आगे ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर ये फंडू कंटेंट को